वेलकम तो एवरिवन जैसे कि हम लोग पढ़ रहता है पार्शलर डिफेंसेशन जिसमें कि हम लोग का 9th lecture हो चुका है आज हमारा 10th lecture है तो 10th lecture में हम लोग क्या पढ़ने वाले बोड में दिख रहा होगा तो यूरर स्ट्रम के लिए कहा अपलाई होगा होगा हमोजनियस पंसन रहेगा तब ही जाके वह यूरर स्ट्रम अपलाई होगा और इससे लेटेटर एक्जाम में प्रिवेस यूरर क्वेशन पर प्रण नहीं देखे होंगे मेरे चैनल में अप्लोड है प्रेलिश्ट पना अगर फर्स्ट पेरेबल के रिस्पेक्ट नहीं देखना होगा तो फिल्टेश्ट के वह चलते हैं अगर मेरे वीडियो थोड़ी सीब अच्छे लगते हैं तो लाइक कीजेए और प्रिंट्स में सेर कर दीचे तो डिफिनिशन सबसे पहले लिगते हैं इफिनिशन क्या होता है डिफिनिशन हो इनिशन का इपने लेट मानेगे यू इक्वल टू एफ ओफ एक्स वाई मेंस यू जो है वो एफ ओफ एक्स वाई दो वैरेबल का फंसन है बी अन अलचेबरी फंसन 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 अफ टो वैरेबल ठीक है टो वैरेबल एक्स अट वाई एक्स अट वाई एक्स अट वाई वैरेबल जो है वो क्या होगा इन इच टर्म इकेला इकेला ठीक है इन इच टर्म बीह सीम हो अगर सेम होगा क्या पावर मान लेका एक्स का टु है तो य का भी टू है और शीज पंसन मोचलते हैं या जो होगा यू ऑप य क्वाल ऊप एक्स वाई जो टर्म दिया हूआ है है this is a homogeneous function यह हमारा homogeneous function होजाएगा टेकंग एग्जामपल एग्जामपल ले सकते हैं जैसे easy मतलब for example होता है माले कर यह हमारा है x3 plus y3 xy तो यह जो है देखें, XQ, मतलब X का power 3 है, Y का power 3 है, then दोनों का power 3 है, तो क्या होगा? homogeneous function होगा, आपको माइंड में यह question arise होना चाहिए, अगर power same नहीं हो तो कैसे हम homogeneous fine out कर पाएंगे? तो उसके लिए हम note करके दिखा रहे हैं, उसमें क्या हो? condition apply होगा, तो note करके हम लिखा दे रहे हैं, अगर power same नहीं हो तो वैसे definition आएगा तो आप लिख दीजएगा arm से, कोई problem नहीं, बट क्या होगा? हम पर लिखा रहे है, U equal to f of xy, यह जो है, वो क्या है? is a homogeneous function, ठीक है? is a homogeneous function, homogeneous function होगा, ठीक है? homogeneous function किसमें है, तो इन x में है, अब इसमें क्या होता है? यह केला-केला हो जाता है, जैसे इसमें था, xy जोनों same था, power तो xy का दोनों का homogeneous function होगा है, बट हम definition लिखा रहे हैं, कि अगर power different हो, तो क्या होगा? U equal to f of xy is a homogeneous function in x, x में ही homogeneous function है, ठीक है, and, जो y है, and, y of order n, order n, y का जो है, order n order तक गया है y, चीक है, तो क्या होगा? if it can be expressed, इसको कैसे लिखा जाता है, तो किस तरीके से होगा? U equal to, हो सकते है, x का power and this one, ठीक कि एक्स की homogeneous है, and यहां 5y upon x, this one, तो यह हमारा हो जाता है, अगर इस formation में दिखा दिए, then this is homogeneous, और इसी तरीके से एक T का भी function होता है, तो वो second method होती है, यह first method हो जाती है, homogeneous find out करने का, ठीक है, वैसे तो normally find out हो जाएगा, अगर power same रहा, तो homogeneous है, but power same नहीं है, तो यह तरीका होता है, find out करने का, ठीक है, this one, यह find out हम लोग इस formation में दिखा देंगे, तो इजेली हमारा homogeneous function find out हो जाएगा, तुछे लेक्वेस्टन से समझते हैं कि इस तरीके से हम अगर्वेस्टन दिखाएगा, तो first method हमारा देखिए, इसका actually में प्रूव है, ठीक है, this one is the proof है, ठीक है, तो उतना जोड़ी हैं अगर्वेस्टन से लिखिए, first method, how to check the given question in homogeneous or not, okay, कैसे करेंगे, तो method one हम देते हैं, method one, what, कैसे होगा देखिए, y, same, जो हमारा f of x, y होगा इस formation में, दिखाना क्या होगा, this one, इस formation में अगर दिखा देता है, यह हमारा एहन है, okay, this one, यह formation में दिखाएगा, देन बोलेगे क्या, जो है given question, homogeneous है, given question हम ले रहते हैं, u equal to x q plus y q plus 3 x y square, यह हमारा question है, तो देखिए, solution कैसे होगा, solution हम लोग करते हैं, सबसे पहरे लिग देते हैं, given जो दिया हुआ, given क्या दिया हुआ है, u के जगह पर हम लिख सकते है, f of x y, okay, तो u equal to f of x y है, तो इसे जगह पर u के जगह पर f of x y, this is equal to x q plus y q plus 3 x y square, ऐसे जगहा है, okay, now, आब फोमिशन चाहिए हमें यह, तो क्या करेंगे, तो x q हम तीनों से निकाल सकते हैं, common कर सकते हैं, common out कर लीज़ें, ठीक है, तो यहाँ पर होगा, x q common out कर लीज़ें, then, तो यहाँ पर क्या बचएगा, यहां पर क्या है तो EXCII हमाइपा करें हम्हाइब कोई बाद नीघूब यहां से हम कमण conséquा कोई वाध करेंगे यहां दिंद में पर बचहेंगा ना तो यह हमारा होजाएक, y3, y में, यहां पर x3, प्लस यहां पर क्या करना होगा, 3xy square है, अट यहां पर क्या होगा, की x3 चाहिए, ना, तो x square अगर multiply करदे, तो क्या होजाएक, दिनों इत्रमें कुछ करना नीथ, x square ये, क्योंकि यहां कि एक्स उस्वार यहां दो गोगा थिए रहना फीकुर्ण शोड़ेगा यहां पर लाइव च्वार यहां तो आंप्र डिखेये यहां उजेगा in तो यह हमारा x q हो गया और 5y upon x यह तो देखिए बस किसी में convert करना था यह जो power वो 3 है अब लगत वो सकते हैं 3 order वो सकते हैं power वो सकते हैं तो इस जो question है इस होमोजेस पंचन हो गया next question लेते हैं और उसको भी जिच्छेकाउप्र लेते हैं कि नहीं यह समझमा है अगर नहीं समझमा है तो next question लेखें इस तरीके से दिया हुआ है X square plus Y square denominator में है X plus Y चिक्छा है तो इसको कैसे करेंगे सायर्ट solution Given क्या करना होगा UK देखा P Чтобы X Y लेख सकते हैं एंड यहां पर होगा X square plus Y square denominator में है X plus Y अब simple common out korna है यहां से X वाले terms common out करना है यहां से X वाले terms common out करेंगे क्या होगा X square common out करेंगे में बचेगा क्या I han met क्या होगा वाइपार नीज दिर्थ यह यह होगा एक cancel out होगा x बचेएगा single इस term को लिश सकता है y पॉन x का देखी यह term में आगी है तो यहां पर होगा 1 plus y पॉन x तो देख रहें कि यह term जो है यह किस फॉर्मिशन में है तो 5 y पॉन x के फॉर्मिशन में है ठीक है तो समझ में आया है यह first method किस तरह से होता है second method क्या होता है कि simple x or y के जगह पे x2 और y2 पुट आप होना रहता है कुछ भी नहीं तो second method हम बता देते हैं कैसे होता है क्योंकि उसका भी जूज होगा okay तो चलिए second method देख लेते हैं यह लिख लिए ना अब थोड़ा सब्सक्राइग रहे है यह f of x y का जो फॉमिशन होगा this is equal to t के फॉमिशन में simple हो जाता है यहां पे x का वहां पे t convert हो जाता है and यहां जो है 5 जो है sorry 5 में क्या होता है यहां पे function जो होती x y का function हो जाता है जो given question दिया वारत है वही फॉमिशन हमारा आ जाता है और t का फॉमिशन हमारा अलग स्थाता है तो this is यह हमारा second method है अगर इसमें convert कर देते हैं then हमारा क्या होगा homogeneous होगा तो given question यह question को बनाते हैं इसी commission से second method से क्या है x square plus y square denominator में क्या है x plus y चिक तो इसका solution कैसे होगा देखे सबसे पहले हम given तो लिखेंगे ही given f of x y क्या दिया हुआ है x square plus y square denominator में है x plus y this one now a put करनी है put x equal to kya करना है xt and y equal to kya put out करना है yt चिक है तो क्या होगा देखें यहां पर f of x y लिख सकते हैं या फिर आप इसको u के function में ही दीख सकते है f of x y ही लिखें तो put out जो करना हो ना right side में यहां पर करना हो ठीक है यहां पंतन के पास यहां नहीं करना है put out simple यहां पर right side में done data क्या होगा यहां पर एक्सस्वार टी स्कत तो देखें यहां पर T2 यहां पर T2 दोनुमें T2 यहां बचा हमारा x2 plus y2 यहां दोनुमें टी है तो यहां बचा है एकस प्लस वाई तो देखें यह जो कंशन है क्या है F of xy गोलिख सकते हैं इस तीज को तो यहां T यह दिखाना था ना कि टी का पावर यहां पर वन है ठीक है तो इसी में हुआ है इसी में करना था यह करना था जो कि हम कर दिये हैं तो वह सकते हैं इस पंसन पंसन तो यह हमारा हमोजनियस पंसन हो गया है उमीड है कि बहुत अच्छा से समझ में आया हुआ कि किस तरीके से इसको प्रेशन को सॉल्व हैं से केंड मेथड से क्योंकि सिर्फ वाल्य से यहां पर पुट आउट करना था एक्स य य तो अगर निच्ट प्रेशन भी लेना चाहता है इस पर तो हम यहां पर और क्वेशन कर सकते हैं चलिए करी देते हैं यू लॉग के लिए यहां पर एक्स यू है और लॉग के पॉर् है y ponex कैसे सौल करेंगें सिंपल लिखना है इसको हम ऐसे करते हैं गीवन क्या दिया हुमारे यह सोलेशन गीवन ऐखकर एक्स वाई एकोल तु दिया हुमारा एकस क्यू लॉग y pone x ये दिया हुआ है नहीं पुट करना है, x की जगह पे, x t, and y की जगह पे, y t put out करनी है, simple, चिक है, तो देखे, यह मारा पंसन क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा, x cube हो सकता है, और t cube, and this one log, y की जगह पे है, y t, x की जगह पे है, x t, चिक है, तो देखे, यह जो है, t t cancel out हो जाएगा, फो जाएगा, न, cancel out, this one tt cancel out हो जाएगा, and यह जो है, हमारा क्या हो जाएगा, यह t q को पहले लिख लेगा, t q, यहाँ पे हो जाएगा, x cube, यहाँ लिख सकते न, आगे पीचर, 2 x 3, 3 x 2, देख सकते है, 6 c जाएगा, then this one is the log, and यहाँ पे y पॉन x, तो यह फो मिशन आप खु of x, y, but simple, hence it is homogeneous, homogeneous, homogeneous यह भी हमारा हो गया, तो मी देख, बहुत अच्छे से clear होगा, कैसे find out क्या जाता है, homogeneous function, ठीक है, अग कोई भी question में कहीं भी doubt नहीं होनी चाहिए, homogeneous function क्या है, वो हम बता दिए, कैसे आपको find out करता है, वो भी हम बता दिए, thank you so much, यहाँ तक बने रहने क टेदी चाने को लेड़ी सस्क्राइब की जाईएगा, वो वीडिवो को लाइक कीजियाल, सेयर कहताँ चाँ